पारिस्थितिक पिरामिड का जो तीसरा प्रकार है वो है ऊर्जा का पिरामिड, पिरामिड ऑफ एनर्जी। तो बच्चों, जब आ, किसी पोषक स्तर से ऊर्जा का प्रवाह होता है तो वो हमेशा एक ही दिशा में होता है और इसलिए जब ऊर्जा का पिरामिड बनेगा वो हमेशा सीधा बनेगा। तो प्रश्न आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि ऊर्जा का पिरामिड कैसा बनता है, सीधा या उल्टा। तो हमेशा याद रखिए ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा बनेगा क्योंकि ऊर्जा का प्रवाह जो है वो एक ही दिशा में होता है। तो एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर पे जब ऊर्जा का स्थानांतरण होता है तो कितनी ऊर्जा जा रही है इसका पता करना मुश्किल हो जाता है। इसलिए क्या किया जाता है, जैव भार, जीवों के जैव भार को ध्यान में रखकर, जीवों के जैव भार के आधार पर ही ऊर्जा का प्रतिशत निकाला जाता है। तो इसमें हम पढ़ने वाले हैं 10% का नियम। तो बच्चों, यहाँ पर हम एक पिरामिड का उदाहरण ले लेते हैं, जैव भार के पिरामिड का, जिसमें जंगल का पिरामिड आप देख रहे हैं। इसमें जीवों के जैव भार दिए हुए हैं और इन जैव भार के आधार पर ही हम ऊर्जा का प्रतिशत निकालेंगे। तो यहाँ पर देखिए कि उत्पादकों का जैव भार कितना दिया हुआ है, 15,000 किलोग्राम। ऐसे ही प्राथमिक उपभोक्ता का 1500 किलोग्राम, द्वितीय उपभोक्ता का 150 किलोग्राम और तृतीय उपभोक्ता का जैवभार दिया हुआ है 15 किलोग्राम। अब इन जैवभार के आधार पर ऊर्जा का प्रतिशत निकालना है तो कैसे निकालेंगे? तो उत्पादकों का जैवभार को हम जो प्राथमिक उपभोक्ता है उनके जैवभार दोनों का भाग देंगे। तो कैसे करेंगे? 1500 भागित 15,000 गुणित 100, क्योंकि हमको प्रतिशत निकालना है। तो जब हम 1500 भागित 15,000 गुणित 100 करेंगे, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो इसका उत्तर आएगा 10%। तो हमको पता चल गया है कि उत्पादक से प्राथमिक उपभोक्ता तक 10% ऊर्जा ही स्थानांतरित हो रही है। चलिए हम आगे निकालते हैं। अब प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीयक उपभोक्ता में कितनी ऊर्जा जा रही है इसका पता करना है। तो फिर से हम क्या करेंगे, 150 भागित 1500 गुणित 100, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा? बिल्कुल सही, 10%। इसका मतलब प्राथमिक उपभोक्ता से द्वितीयक उपभोक्ता तक 10% ऊर्जा ही स्थानांतरित हो रही है। अब आगे कितनी जाएगी इसको भी निकालते हैं। फिर से द्वितीयक उपभोक्ता से तृतीयक उपभोक्ता में कितनी ऊर्जा जा रही है, यहाँ पर हम क्या करेंगे, जैव भार को भाग भाग देंगे, गुणित 100 करेंगे तो पंद्रह भागित डेढ़ सौ गुणित सौ, कितना आएगा? दस प्रतिशत। तो बच्चों, ऊर्जा जब कोई भी पोषक स्तर का जीव दूसरे जीव में जब स्थानांतरित होती है ऊर्जा, तो वो हमेशा दस प्रतिशत ही होती है। जीवों की पूरी ऊर्जा एक जीव से दूसरे जीव में नहीं जाती, केवल दस प्रतिशत ही जाती है। इसलिए हम इसे कहते हैं दस प्रतिशत का नियम। चलिए इसको हम आ, और समझने का प्रयास करते हैं। हम जानते हैं कि जो उत्पादक होते हैं ये सूर्य की सौर ऊर्जा को ग्रहण करके रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है जिसमें पेड़ पौधे जो होते हैं अपना भोजन बनाते हैं। तो सूर्य की केवल एक प्रतिशत ऊर्जा ही पौधे ग्रहण करते हैं। अब जब पौधों ने ये ऊर्जा ग्रहण की तब पौधे क्या कर रहे हैं? प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कर रहे हैं। पौधों में श्वसन की क्रिया हो रही है, उनमें जैविक प्रक्रियाएँ हो रही है बहुत सारी। तो इन सब क्रियाओं को करने के लिए भी उन्हें क्या लगती है? ऊर्जा लगती है। तो क्या होता है बच्चों, नब्बे प्रतिशत ऊर्जा जैविक प्रक्रियाओं में ऊष्मा के रूप में बाहर निकल जाती है, केवल 10 प्रतिशत ऊर्जा ही जो है वो बचती है, जो कि दूसरे पोषक स्तर में स्थानांतरित होती है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं सौर ऊर्जा से पौधे अपना भोजन बना रहे हैं उत्पादक। अब उत्पादक की 90 प्रतिशत ऊर्जा जो है जैविक प्रक्रियाओं में ऊष्मा के रूप में बाहर निकल गई, 10 प्रतिशत स्थानांतरित हुई। किसको मिली? जो इन उत्पादकों को भोजन के रूप में ग्रहण कर रहे हैं, शाकाहारी जीव, प्राथमिक उपभोक्ता। अब ये प्राथमिक उपभोक्ता क्या करेंगे? ये भी अपने शरीर की जो भी जैविक क्रिया है उनको पूरा करने के लिए, संपन्न करने के लिए इस ऊर्जा का उपयोग करेंगे। तो ये भी 90 प्रतिशत ऊर्जा का उपयोग करेंगे और केवल 10 प्रतिशत ऊर्जा ही आगे स्थानांतरित होगी। तो उपभोक्ता की जो 10 प्रतिशत ऊर्जा है किसने ग्रहण करी? द्वितीयक उपभोक्ता ने। द्वितीयक उपभोक्ता की भी 90 प्रतिशत ऊर्जा जैविक प्रक्रियाओं में ऊष्मा के रूप में बाहर निकली और केवल 10 प्रतिशत ही स्थानांतरित हुई। इस प्रकार से 10 प्रतिशत ऊर्जा तृतीय पोषक स्तर पर पहुँच गई। इसलिए इसे हम 10 प्रतिशत का नियम कहते हैं। तो ये बच्चों हमेशा ध्यान रखिए रखिएगा कि उत्पादक के पास ही सबसे ज़्यादा ऊर्जा उपस्थित होती है और बहुत कम लास्ट में, अंतिम में, शीर्ष में बहुत कम ही ऊर्जा बचती है जीवों के लिए। इसलिए हम पांच ही पोषक स्तर की बात करते हैं, उसके आगे नहीं, क्योंकि उसके आगे उतनी ऊर्जा नहीं बचती है जीवों के लिए। तो आगे हम एक एक प्रश्न दिया है, इसको हम कैलकुलेट करके निकालेंगे और देखेंगे कि कितनी ऊर्जा जो है वो जीवों में स्थानांतरित होती है।
तो यहाँ पर एक प्रश्न दिया है, यदि धान के खेत में उत्पादक के स्तर के प्रति हेक्टेयर पर 5000 किलो कैलोरी ऊर्जा है तो 0.5 किलो कैलोरी ऊर्जा तक खाद्य श्रृंखला में अधिकतम कितने स्तर होंगे ये हमको बताना है। मतलब 5000 किलो कैलोरी उत्पादक की है तो 0.5 किलो कैलोरी किस पोषक स्तर की होंगी ये हमको बताना है। इनको कैलकुलेट करके हम अभी बताएँगे। और हमको ये ध्यान रखना है कि हर स्तर पर कितने प्रतिशत ऊर्जा स्थानांतरित हो रही, केवल 10 प्रतिशत। तो यहाँ पर हम एक पिरामिड की सहायता से इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हैं जैसे अभी हमने किया था। देखिए उत्पादक है, इनके पास ऊर्जा कितनी है, 5000 किलो कैलोरी। अब 5000 किलो कैलोरी का दस दस प्रतिशत आप निकालेंगे। 5000 किलो कैलोरी का जब आप 10 प्रतिशत निकालेंगे तो कितनी ऊर्जा रहेगी प्राथमिक उपभोक्ता के पास, 500 किलो कैलोरी। फिर दस दस प्रतिशत निकालेंगे तो द्वितीय उपभोक्ता के लिए कितनी ऊर्जा है, 50 किलो कैलोरी। ऐसे ही आगे बढ़ेंगे, कितनी है, 5 किलो कैलोरी। और फिर आगे हम 10 प्रतिशत निकालेंगे तो कितनी ऊर्जा है, 0.5, जीरो दशमलव पाँच किलो कैलोरी ऊर्जा है। अब इसके पोषक स्तर देखिए, 5000 किलो कैलोरी में जो उत्पादक है ये प्रथम पोषक स्तर पर है, 500 किलो कैलोरी द्वितीय पोषक स्तर पर है, 50 किलो कैलोरी तृतीय पोषक स्तर पर है, 5 किलो कैलोरी चतुर्थ पोषक स्तर पर है। तो 0.5 किलो कैलोरी कौन से पोषक स्तर पे आ गया, पंचम पोषक स्तर। यही प्रश्न में हमको पूछा गया है। तो देखिए आप, जो ऊर्जा की मात्रा है उत्पादक के पास सबसे ज्यादा है और जैसे ही अंतिम पोषक स्तर पे हम पहुंचे तो जो ऊर्जा की मात्रा है वो कितनी बची, 0.5 किलो कैलोरी। तो यही होता है, केवल 10 प्रतिशत ऊर्जा ही आगे स्थानांतरित होती है। तो हमने ये समझा कि 90 प्रतिशत जो ऊर्जा है वो श्वसन या अपशिष्ट पदार्थ के रूप में बाहर ऊष्मा के रूप में निकल रही है। तो ये जो अपशिष्ट पदार्थ जीव बाहर निकालते हैं, ये उस जीव के लिए तो अपशिष्ट पदार्थ है, लेकिन दूसरे जीव के लिए यही भोजन का कार्य करते हैं, यही पोषण होता है। तो दूसरे जीव इन अपशिष्ट पदार्थों को ग्रहण करके अपना पोषण करते हैं और इस प्रकार पदार्थों का चक्रीकरण होते रहता है। तो पर्यावरण के अजैविक घटक और जीवों के अपशिष्ट पदार्थ या जो अवशेष है उनमें जो पाए जाने वाले पोषक तत्व है इनका चक्रीकरण होते रहता है। और अभी हम नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है हम यही पढ़ेंगे पदार्थों का चक्रीकरण, जिसमें हम डिटेल में बात करेंगे कार्बन चक्र की। बच्चों आप जानते हैं एक खाद्य श्रृंखला ऐसी होती है, एक खाद्य जाल ऐसा होता है जो मृत जीवों के शरीर से शुरू होता है। अभी तक हमने जितनी भी खाद्य जाल और खाद्य श्रृंखलाएँ देखी, ये सभी जीवित जीवों से शुरू होती है। लेकिन एक खाद्य श्रृंखला ऐसी है जो मृत जीवों के शरीर से शुरू होती है और इसे हम कहते हैं अपमार्जक खाद्य श्रृंखला। और ये प्रश्न परीक्षा में पूछा गया है, बोर्ड में आया है और ये आगे भी आ सकता है, इसलिए आपको ध्यान रखना है कि मृत जीवों से मृत जीवों के शरीर से शुरू होने वाली जो खाद्य श्रृंखला है उसे हम अपमार्जक खाद्य श्रृंखला कहते हैं। जैसे किसी जीव का अगर शरीर मृत हो गया है तो इससे पोषण प्राप्त करने वाले कोई जीवाणु हो सकते हैं, इन जीवाणुओं को खाने वाले कोई उपभोक्ता हो सकते हैं और इस प्रकार से ये खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल बनता है, जिसको हम कहते हैं अपमार्जक खाद्य श्रृंखला या खाद्य जाल। हम जानते हैं बच्चों कि पृथ्वी पर सौ से भी अधिक तत्व पाए जाते हैं और ये जो तत्व होते हैं ठोस, द्रव, गैस, तीनों अवस्था में पाए जाते हैं और इन्हीं तत्वों से शरीर का निर्माण होता है। और इन तत्वों की जब रासायनिक क्रिया होती है तब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा जैसे कार्बनिक पदार्थों का निर्माण होता है। तो ये जो पोषक तत्व होते हैं ये जब शरीर से वातावरण में फिर से पहुंच जाते हैं या वातावरण से हमारे शरीर में आते हैं तो कैसे इन पदार्थों का चक्रीकरण होता है, इसे समझने के लिए हम जानेंगे कार्बन चक्र। आप यहाँ पर देख रहे हैं कार्बन चक्र। तो वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड जो कि हमारे वायुमंडल में उपस्थित है ये है 0.03% और इतना ही प्रतिशत वायुमंडल में इसका मेंटेन रहता है। कभी सोचा आपने ऐसा कैसे होता होगा? क्योंकि कहीं ना कहीं कार्बन तत्व का चक्रीकरण हो रहा है और इसी वजह से ये जो प्रतिशत है ये मेंटेन है। तो यहाँ पर देखिए आप, कार्बन चक्र को हम समझने का प्रयास करते हैं। सूर्य के प्रकाश से जो पौधे हैं सूर्य के प्रकाश का उपयोग कर रहे हैं, सौर ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं और वातावरण की कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं। तो पौधे जो अपना भोजन बना रहे हैं, इन पौधों पर निर्भर कर रहने वाले जो जीव है इनसे अपना पोषण प्राप्त करते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं गाय को दिखाया गया है जो इन पेड़ पौधों से अपना पोषण प्राप्त कर रही है। तो वो जो कार्बन, जो वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड जो पेड़ पौधों में गई, कहीं ना कहीं ये जो आ, कार्बन कार्बन जो तत्व है ये जीव जंतु में भी प्रवेश करेगा। जब ये जीव जंतु में प्रवेश करता है, ये कार्बनिक पदार्थ जब जीव जंतु में प्रवेश करते हैं तब क्या होगा?
श्वसन की क्रिया जब होंगी जीवों में तो श्वसन की क्रिया के द्वारा क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड को हम बाहर निकालते हैं। पेड़ पौधों में भी जब श्वसन की क्रिया होगी तब भी क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी। अब जब ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलेगी तो कहाँ पर जाएगी, वातावरण में, वायुमंडल से फिर से मिल जाएगी। तो आपने देखा जो कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल से आ रही थी फिर से वायुमंडल में वापस जा रही है। तो हुआ ना यहाँ पर कार्बन का चक्रीकरण। तो पेड़ पौधों से, गाय के श्वसन से, मतलब पेड़ पौधे और जीव जंतु के श्वसन से कार्बन डाइऑक्साइड पुनः वायुमंडल में वापस जा रही है और कार्बन का चक्रीकरण हो रहा है। और कहाँ पर चक्रीकरण हो रहा है कार्बन का, तो आप देखेंगे जब ये पेड़ पौधे और जीव जंतु मृत हो जाते हैं, मृत होने के बाद अपघटक जो है, अपघटक जीव जो है, इनका अपघटन करते हैं, इनके शरीर का अपघटन करते हैं। और जब मृत जीवों के शरीर का अपघटन होता है तब कुछ मात्रा में ऊष्मा बाहर निकलती है और कहीं ना कहीं कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। तो अपघटित शरीर से भी कार्बन डाइऑक्साइड का बाहर निकलना और ये कार्बन डाइऑक्साइड फिर से कहाँ पर जाएगी, वायुमंडल में वापस चली जाती है। तो यहाँ से फिर से कार्बन डाइऑक्साइड वायुमंडल में आ रही है। और कहाँ पर हो सकता है, तो आप देखेंगे कि जो पेड़ पौधे और जीव जंतु जब वे ये मृत हो जाते हैं और इनके मृत होने से ये जब मिट्टी में मिल जाते हैं, मिट्टी में संचित हो जाते हैं कार्बन के रूप में, इनसे जीवाश्म का निर्माण होता है और इनसे जीवाश्म ईंधन बनते हैं, जैसे कोयला, पेट्रोलियम ये बनते हैं। और जब ये कोयला पेट्रोलियम का यूज़, उपयोग हम करते हैं, है ना, फैक्ट्रीज में, इंडस्ट्रीज में जब इनका यूज़ होता है या वाहन चलाने के अनेक अनेक रूपों में जब हम इनका उपयोग करते हैं, तो कैसे उपयोग करते हैं, जब हम जीवाश्म ईंधन को जलाते हैं, इनका दहन होता है, तो फिर से कौन सी गैस बनेगी, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनेगी और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस पुनः वायुमंडल में मिल जाती है। इस प्रकार से पदार्थों का चक्रीकरण होते रहता है, चाहे हम कार्बन की बात करें या नाइट्रोजन की बात करें, ऐसे ही नाइट्रोजन चक्र भी होता है। और पदार्थों के चक्रीकरण से जो पोषक तत्व जो किसी एक जीव के शरीर से पुनः वायुमंडल में वापस चले जाते हैं और वायुमंडल से पुनः जीव में प्रवेश करते हैं, और इसी को हम कहते हैं पदार्थों का चक्रीकरण। बच्चों, अब हम बात करेंगे पारिस्थितिक तंत्र में मनुष्य का हस्तक्षेप। मनुष्य के द्वारा ऐसे कौन-कौन से क्रियाकलाप है जिसका असर हमारे पारिस्थितिक तंत्र पर हो रहा है। तो जैसे अभी हमने एक उदाहरण लिया था, कार्बन के चक्रीकरण को हमने समझा था और जिसमें मैंने बात की थी जीवाश्म ईंधन के दहन की। तो हम जानते हैं आजकल जीवाश्म ईंधन का उपयोग ज़रूरत से ज़्यादा हो रहा है और इन जीवाश्म ईंधन के दहन से कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वातावरण में बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ कार्बन के कणों की मात्रा वातावरण में बढ़ रही है, तापमान भी बहुत अधिक बढ़ रहा है। तो कहीं ना कहीं ये मनुष्य के क्रियाकलाप के कारण ही हो रहा है।
और दूसरा उदाहरण हम लेते हैं धान के खेत का, या कोई भी खेत के अगर हम बात करें जहाँ पर हम कुछ कीटनाशी दवाइयों का उपयोग करते, कवकनाशी दवाइयों का उपयोग करते, क्यों? क्योंकि फसलों का उत्पादन हम अच्छा कर सके। फसलों के उत्पादन को बढ़ाने के लिए हम इन दवाइयों का छिड़काव करते हैं ताकि फसलों को नुकसान पहुंचाने वाले जो जीव है वो ख़त्म हो जाए और हमारी फसल का उत्पादन अच्छा हो। तो हम क्या कर रहे हैं, कीटनाशी दवाइयों का छिड़काव कर रहे हैं। अब मान लिया जाए कि कीटनाशी दवाइयों के प्रयोग से अगर 0.01 मिलीग्राम आर्सेनिक हमारे धान के पौधे में जमा हो जाता है, अगर एक पौधे की मैं बात करूँ तो, और पौधों की संख्या बढ़ा दिया जाए तो कितने प्रतिशत आर्सेनिक जमा जमा होगा, और जब ही इन पौधों को दूसरे जीव ग्रहण करेंगे तो उनके शरीर में कितने प्रतिशत आर्सेनिक पहुंच जाएगी, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो क्या हो रहा है कि ये जो नुकसान पहुंचाने वाले कीट है या सूक्ष्म जीव है, इनको मारने के लिए, इनको ख़त्म करने के लिए हम दवाइयों का छिड़काव कर रहे हैं। और इन दवाइयों के उपयोग से, ऐसे रासायनिक पदार्थ के उपयोग से जो कि जल्दी अपघटित नहीं हो होते हैं, ये मिट्टी में काफ़ी दिनों तक जमे रहते हैं और मिट्टी में काफ़ी दिनों तक जमे रहने के कारण मिट्टी की उर्वरक शक्ति भी कम हो जाती है। और मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम होगी तो फसल उत्पादन पर इसका प्रभाव पड़ेगा, फसल उत्पादन भी कम हो जाएगा। और फसल उत्पादन और मिट्टी की उर्वरा शक्ति अगर कम हो जाए तो फिर से मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ाने में काफ़ी समय लग जाता है और बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए हमें चाहिए कि हम ऐसे रासायनिक दवाइयों का छिड़काव कम से कम करें, कोई जैविक खाद का उपयोग करें, कोई दूसरा तरीका अपनाए अपनाएं जिससे हमारे पेड़ पौधों को नुकसान ना हो, वहाँ पर रहने वाले जो दूसरे जीव हैं उनको नुकसान ना हो और जैविक जैव विविधता को हम सुरक्षित रख सकें। क्योंकि जब ये कीटनाशी दवाइयाँ जब मनुष्य के शरीर में या किसी दूसरे जीव के शरीर में पहुंचती है तो बहुत सारे रोग ये उत्पन्न करती हैं। साथ ही मिट्टी की भौतिक और रासायनिक गुणों को भी ये परिवर्तित कर रही है। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन दवाइयों का उपयोग कम से कम करें। बच्चों, आप जानते हैं एक ऐसा पौधा है जो कि विदेश से लाया गया है। ये एक जलीय पौधा है जिसका नाम है जलकुंभी। इसको आपने देखा होगा। ये जो जलकुंभी पौधा है ये तेज़ी से बढ़ने वाला पौधा है और यह जब ये तेज़ी से बढ़ता है तो पूरे तालाब में जगह ले लेता है और कहीं ना कहीं इसके बढ़ने से वहाँ पर रहने वाले जो दूसरे जीव है उन पर इसका काफ़ी विपरीत प्रभाव पड़ता है। तो आप देख रहे हैं कि मनुष्य मनुष्य के छोटे-छोटे क्रियाकलाप के कारण आ, हमारा जो पारिस्थितिक तंत्र है इनका संतुलन बिगड़ रहा है और जिसका असर हमारे पर्यावरण में उपस्थित रहने वाले जीवों पर पड़ रहा है।